उत्तर प्रदेश के बांदा में बीती रात महाकौशल एक्सप्रेस के AC कोच में सफर कर रही महिला के साथ चलती ट्रेन में लूटपाट का सनसनीखेज मामला सामने आया। बताया जा रहा है कि जैसे ही बदमाशों ने महिला का बैग छीना, वो चलती ट्रेन से अपने सामान को वापस लेने के लिए कूद गई। इस दौरान वो गंभीर रूप से घायल हो गई और उसे अस्पताल में भर्ती कराया गया। जानकारी के मुताबिक पीड़िता दिल्ली के हजरत निजामुद्दीन से जबलपुर जाने वाले ट्रेन महाकौशल एक्सप्रेस के बी वन कोच में सफर कर रही थी। आधी रात के दौरान जब ट्रेन डिंगवाही स्टेशन से गुजर रही थी, तभी पहले से ट्रेन में बैठे घात लगाए बदमाश महिला से लूटपाट करने लगा। महिला ने जब इसका विरोध किया तो अंधेरे का फायदा उठाकर बदमाश महिला का बैग उठाकर भाग गया। इस दौरान महिला भी बदमाशों के पीछे भागी और चलती ट्रेन से कूद गई, जिसे वो गंभीर रूप से घायल हो गई। इस मामले में एस पी जी आर पी मोहम्मद इमरान ने घटना की पुष्टि करते हुए बताया कि लूट की एक घटना संज्ञान में आई है, जिसमें ट्रेन में सफर कर रही महिला का बैग छीना गया। महिला से लूट हुआ बैग मजदूरी करने जा रही महिलाओं को सुबह के समय स्टेशन से कुछ दूरी पर पड़ा हुआ मिला। उन्होंने बैग की जानकारी गांव के प्रधान को दी। बैग में लैपटॉप और मोबाइल था। इसके अलावा गहने और रुपयों के संबंधित उनसे तहरीर देने को कहा, लेकिन उन्होंने देने से मना कर दिया। पुलिस इस मामले की गंभीरता से जांच कर रही है। बदमाशों को ढूंढने का प्रयास किया जा रहा है। महिला की तरफ से तहरीर दी गई तो कार्रवाई की जाएगी। ब्यूरो रिपोर्ट, Delhi Samachar.